पूर्वी दिल्ली नगर निगम में समस्याओं का अंबार है और इन समस्याओं को दूर करने की जिम्मेदारी सौंपी गई है नीमा भगत पर, जो कि पूर्वी दिल्ली की अब नई MAYOR चुनी गई हैं।
आ, पहली प्रायोरिटी मेरी वाकई में स्वच्छता ही रहेगी। भाई तो एक ऐसा काम है, आज आप करेंगे तो कल नेचुरली फिर गंदा होगा। और मैं कोशिश करूँगी कि इस दिल्ली को, ईस्ट दिल्ली को साउथ दिल्ली की टक्कर में तो खैर मैं नहीं कह सकती, पर बेटर करने की कोशिश करूँगी।
मोहल्ला क्लिनिक को लेकर दिल्ली सरकार के पूर्व मंत्री घोटाले के आरोप लगा रहे हैं।
आपने देखा जो अभी मोहल्ला क्लिनिक की आप बात कर रहे हैं, आप मुझे मेरे वार्ड में एक क्लिनिक दिखा दीजिए। और क्लिनिक है तो किसी इनके कार्यकर्ता के घर में है जिसमें ये आराम से उसको किराया दे देते हैं फोर्टी थाउजेंड और उनके घर में चले आता है। तो ये कैसे क्लिनिक है भाई? पब्लिक को उसकी फैसिलिटी हो। मुझे नहीं लगता कि जो कपिल मिश्रा जी कह रहे हैं खुद इनके घर के ही बाहर निकल के आए हैं। आप देखिए जब घर का आदमी बाहर निकल के बात करता है ना तो सौ परसेंट नहीं तो कम से कम नाइन्टी नाइन परसेंट तो उसमें सच्चाई होती है।
दिल्ली वाले बहुत ज़्यादा परेशान रहे हैं। आम आदमी पार्टी और बीजेपी की खींचतान की वजह से एमसीडी में अच्छी तरह से काम नहीं हो पाया है। उम्मीद करें कि आने वाले वक्त में इस तरह की खींचतान दोनों सरकारों के बीच नहीं रहेगी।
कोशिश तो ये करेंगे कि हम लोग पहले आपस में अच्छा सामंजस्य बना के काम करें, लेकिन मुझे लगता है कुछ शरारती लोग होते हैं, उन्हें आदत है ना कि वो शरारत करते ही करते हैं। तो कहीं ना कहीं हमारे जो सीएम साहब हैं उनका वो बचपना अभी गया नहीं है, वो फिर कुछ ना कुछ शरारत करने के मूड में होंगे। पहले वाकई में हम तीनों निगमों में, और विशेषकर मैं ईडीएमसी के नाते मैं बहुत प्यार से और पोलाइटली अपने काम को करने की कोशिश करूँगी, लेकिन यदि हमें लगेगा कि बात बनी नहीं रही है तो अपनी बात को मनवाना हमें आता है।
पूर्वी दिल्ली की जो MAYOR हैं नीमा भगत को भगत का, जिनका कहना है कि फिलहाल जो सबसे बड़ी जो समस्याएँ रही हैं इस इलाके में वो सफाई को लेकर रही हैं और उनकी कोशिश भी यही रहेगी कि सफाई को लेकर अब अपनी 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 जो योजनाएँ हैं उसमें परिवर्तन करें ताकि कम से कम आने वाले वक्त में दिल्ली वालों को उन समस्याओं का सामना ना, ना करना पड़े जो कि पहले उनको करनी पड़ी हैं। कैमरा पर्सन अनिल सिंह के साथ आरती पांडे, Navodaya Times, दिल्ली।